आज हम बात कर लेते हैं कि प्रोफेशनल ईमेल किस तरह से बनती है, प्रोफेशनल ईमेल क्यों ज़रूरी है और इसको हम किस तरह से यूज़ करते हैं। अब मान लेते हैं कि आप अमेज़ोन के ऊपर होल सेल बिज़नेस करना चाहते हैं। आप सबको पता है कि होल सेल बिज़नेस में जब हमने किसी ब्रांड के साथ कॉन्टैक्ट करना होता है ना, तो हम ज़्यादातर ईमेल यूज़ करते हैं, उनको ईमेल करते हैं ब्रांड को। अब जब आप किसी ब्रांड से कांटेक्ट करते हो ना, तो आप असल में उनको बताते हो कि भाई आप कितने प्रोफेशनल हो, आपकी एक बड़ी ज़बरदस्त किस्म की वेबसाइट है, और आप उनको ये कह रहे होते हो कि भाई आप ना हमें अपनी पॉट सेल करना अलाउ कर दो ताकि हम आपकी पॉट को एज अ होलसेल प्राइस पे लेके सेल कर सकें। उनसे ऑथेंटिकेशन लेनी होती है। अब उसी सेम ब्रांड को बहुत सारे और लोग भी अप्रोच कर रहे होते हैं, तो उनमें से उन्होंने कुछ को शॉर्ट लिस्ट करना होता है। अब वो जिनको शॉर्ट लिस्ट करना होता है, उन्होंने जो ईमेल की होती है ना, सबसे पहला इंप्रेशन तो वो यहीं पे पड़ता है ना। अगर ये वाला इंप्रेशन गलत पड़ गया तो ब्रांड तो आपको रिप्लाई नहीं देगी। फिर आप कहेंगे कि यार ब्रांड्स रिस्पॉन्स ही नहीं दे रही, मैंने इतनी मेहनत की, ये किया वो किया। तो उसके लिए आप प्रोफेशनल ईमेल लाजमी तौर पे बनाएं। अब फॉर एग्जांपल आपकी ईमेल जाती है किसी ब्रांड को, नाम लिखा हुआ है जी, for example Haider one two three at the rate Gmail dot com, ninety percent chances हैं कि ईमेल इग्नोर होगी, वो देखेंगे नहीं। उनको पता है कि यार ये बंदा किसी कंपनी का नहीं है, इसकी कोई अपनी कंपनी नहीं है, इसको तो प्रोफेशनलिज्म ही नहीं है ना इसमें। तो अगर आप वही उनको एक प्रोफेशनल ईमेल करते हैं, प्रोफेशनल फॉर्मेट में ईमेल सेंड करते हैं और आपकी ईमेल प्रोफेशनल है जहाँ से उनको ईमेल जाती है, तो वो कम अज़ कम एक दफ़ा ओपन करके देखेंगे कि हो सकता है कि कोई बड़ी कंपनी हो। और फिर आगे जो आपने उनको ईमेल लिखी होती है उनसे बात स्टार्ट करने के लिए उस पर भी डिपेंड करता है। तो प्रोफेशनल ईमेल बनाते किस तरह से हैं, ये मैं आपको step by step screen share करके दिखा दूंगा किस तरह से आपने Domain name लेना है, इस तरह से आपने प्रोफेशनल ईमेल जो है उसको बनाना है और इस तरह से आपने उसको अपनी ईमेल के साथ इंटीग्रेट करना है। ये मैं स्टेप बाय स्टेप बता देता हूँ। आपने क्या करना होता है, सबसे पहले तो आपने Domain name परचेज करना है। Domain name जब आपके पास Google Domain से जाके ना, जब आपके पास Domain name आ जाएगा उसके बाद आपने उसको यूज़ करते हुए प्रोफेशनल ईमेल बनानी है और उस ईमेल का यूज़ करना है। अब हम चलते हैं स्क्रीन की तरफ और मैं आपको दिखाता हूँ कि किस तरह से आपने ये करना है।
तो आपने सबसे पहले गूगल में आ जाना है, आपने क्रोम के गूगल में आए और यहाँ पर आपने सर्च करना है सर्च टैब में Google Domains. ये सबसे पहला स्टेप है। जैसे आप Google Domain पे सर्च करेंगे यहाँ पर होगा रजिस्टर your domain name, यहाँ आ जाएं आप। उसके बाद यहाँ पर आपने Domain name लिखना है, जो आपका एलएलसी का नेम है वो लिखने ज़्यादा बेहतर है। मैं एज एन एग्जांपल हैदर लिख रहा हूँ, ठीक है। अब यहाँ पर आपके सामने प्राइसिंग शो हो जाएगी कि डोमेन्स की प्राइस क्या है। अब जैसे ये हैदर डॉट ब्लॉग आ रहा है, एच डॉट स्टोर आ रहा है, हैदर डॉट पेज आ रहा है, तो इनकी डिफरेंट प्राइसेस हैं। आपकी जो एलएलसी है उसके नाम से आप ये Domain name परचेज़ कर लें। ऊपर यहाँ पर ये ऐड टू कार्ट का, जहाँ पर हार्ट का आइकन बना उसके साथ ऐड टू कार्ट का बटन है, उसके ऊपर क्लिक करें और ऐड टू कार्ट कर लें और इसको यहाँ से परचेज़ कर लें। अब मेरा क्योंकि बना हुआ है तो मैं ऑलरेडी Google Domains में जाता हूँ।
यहाँ पर जाने के बाद ये Dragons ECommerce dot com, ये मैंने Domain name परचेज़ किया हुआ है Google Domains से। अब मैं आ जाऊँगा ईमेल में और यहाँ से अगर इस पेज को मैं नीचे स्क्रॉल करूँ तो यहाँ नीचे ऑप्शन आ रहा है ऐड ईमेल एड्रेस। अब यहाँ पर आपने फर्स्ट जो लेटर है वो सिलेक्ट कर लेना है, मैं कर लेता हूँ हेलो। और यहाँ पर आपने अपनी जो ओरिजिनल ईमेल है, जो आपकी ओरिजिनल ईमेल है वो लिख लेनी है। मेरी है Dragons E commerce one two seven at the rate Gmail dot com. ये वो ईमेल है जिसको यूज़ करते हुए आपने Google Domains परचेज़ किया। अब जब आप इसके ऊपर, अ, इसको सेव करेंगे, ऐड करेंगे, तो यहाँ पर आप देखें hello at the rate dragons e commerce dot com आ रहा है। ये मेरी प्रोफेशनल ईमेल बन चुकी है। अब मैंने इसको अपनी ईमेल के साथ इंटीग्रेट करना है, ठीक है। आपने अपने जीमेल में आ जाना है, यहाँ सेटिंग टैब बना हुआ है टॉप राइट साइड पे, इसके ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पर सी ऑल सेटिंग्स के ऊपर क्लिक कर देना। यहाँ पर आपने आ जाना है अकाउंट्स एंड इंपोर्ट में और यहाँ पर नीचे आपको ऑप्शन आ रहा है add an other email address, इसके ऊपर आपने क्लिक कर देना है। यहाँ पर आपने जो अपना ईमेल एड्रेस लिखना है वो वाला लिखना है जो आपने अभी अभी बनाया है Google Domains में, तो वो आ जाएगा hello at the rate dragons e commerce dot com. ये एक प्रोफेशनल ईमेल है। अब हम इसको बना ली है हमने, अब इसको इंटीग्रेट कर रहे हैं अपने, अ, गूगल ईमेल के साथ। नेक्स्ट स्टेप पे जाएंगे। नेक्स्ट स्टेप में जाने आप यहाँ से भी इसको कॉपी कर सकते हैं, ठीक है। ये वाला हमने, अ, फर्स्ट स्टेप में जो है ये वाला डाला है, ठीक है। ऐड एन ईमेल एड्रेस पे आएंगे और हम इसको यहाँ पर पेस्ट भी कर सकते हैं, ठीक है। मैंने वैसे लिख दिया था तो आपको दिखा भी दिया कि भाई वहाँ से कॉपी करके पेस्ट भी कर सकते हो। यहाँ से आपने dragons e commerce dot com S M T P server से रिमूव करके जी मेल डॉट कॉम लिख देना है। हेलो की जगह पे आपने आपका जो ओरिजिनल ईमेल है, जीमेल है, वो लिखना है dragons e commerce one two seven at the rate Gmail dot com. ये मेरा ओरिजिनल ईमेल था, मैंने यहाँ पर लिख दिया। अब नीचे पासवर्ड, यहाँ पर आपने अपने जीमेल अकाउंट का पासवर्ड नहीं लिखना। ये मैं आपको बताता हूँ कि ये ऐप पासवर्ड होता है, उसके लिए आपने यहाँ आइकन में जाना है, मैनेज गूगल अकाउंट में जाएँ। उसके बाद आपने यहाँ पर सिक्योरिटी का ऑप्शन है, वहाँ पर भी जा सकते हैं। आ, ये वाला सिक्योरिटी का ऑप्शन, इसमें आप जाके यहाँ पर भी आपको ऐप पासवर्ड का ऑप्शन मिल जाएगा। अगर फॉर एग्जांपल आपको यहाँ पर ऐप पासवर्ड का ऑप्शन नहीं मिलता तो आप क्या करें, आप अपना जो टू स्टेप वेरिफिकेशन है वो ऑन कर लें, इनेबल कर लें, और यहाँ सर्च में आके आप लिखें ऐप पासवर्ड्स, ठीक है। ये आ गया ऐप पासवर्ड। यहाँ पर आप अपने जीमेल का जो पासवर्ड है वो लगाएं, जो आपके गूगल अकाउंट का पासवर्ड है, और नेक्स्ट के ऊपर आप जो है वो क्लिक कर देंगे, ठीक है। अब यहाँ पर आपने सिलेक्ट ऐप पे मेल सेलेक्ट कर लें, सिलेक्ट डिवाइस पे आपने अदर्स कर लेना है। यहाँ पर आपने अब अपना वो वाला ईमेल लिखना है जो आपने Google Domains में अभी अभी बनाया है, तो वो है hello at the rate dragons e commerce dot com. आपका भी इसी तरह का होगा तकरीबन, ठीक है। ये पासवर्ड इसने जनरेट कर दिया, इसको आपने कर लेना है कॉपी, ठीक है। ये होता है ऐप पासवर्ड।
दोबारा से आपने वापस जाना है अपनी जीमेल में सेटिंग में, जहाँ पर हमने ऐड न्यू ईमेल एड्रेस किया था। अब जहाँ यहाँ पर आपने पासवर्ड लगा के ऐड अकाउंट करना है तो ये एरर देगा। ये एरर इसलिए दिया क्योंकि हमें थोड़ा सा टाइम लग गया पासवर्ड निकालते निकालते। तो आप इसी स्टेप को दोबारा रिपीट कर दें, ऐड अनदर ईमेल एड्रेस के ऊपर क्लिक करें। अगर फिर सेम एरर आ रहा है तो फिर आप इस पेज को रिफ्रेश कर लें एक दफ़ा और दोबारा से सेटिंग में जाके आप जो है दोबारा से आ जाएं इसमें सी ऑल सेटिंग्स में, और फिर अकाउंट एंड इंपोर्ट, और उसके बाद आपने दोबारा से क्लिक करना है ऐड एन अदर ईमेल एड्रेस। अब यहाँ पर आप अपने आपने अपना वो ईमेल एड्रेस डालना है जो आपने अभी अभी नया बनाया है, और फिर आपने जो है वो नेक्स्ट स्टेप के ऊपर क्लिक कर देना। ठीक है, अब यहाँ पर आप ऊपर जी मेल डॉट कॉम कर दें। उसके बाद यूज़र नेम में आपने अपना ओरिजिनल ईमेल एड्रेस लिखना है। अब पासवर्ड्स में आपने वो वाला पासवर्ड पेस्ट कर देना है जो आपने अभी अभी कॉपी किया था। ठीक है, वो मैं यहाँ पर पेस्ट कर देता हूँ क्योंकि अब हमने जल्दी जल्दी इसको कर लिया तो अभी एरर नहीं देगा। ठीक है, अब देखें एरर नहीं दिया, इसने क्या किया, मेरे ई मेल पे जो मैंने अभी ईमेल यहाँ पर अटैच किया था वहाँ पर इसने एक वेरिफिकेशन कोड सेंड कर दिया है। आपने इनबॉक्स में जाना है, ये दूसरी लाइन में वो कोड पड़ा हुआ है, आपने यहाँ से इसको कॉपी करना है। आप लिंक के लिंक पे भी क्लिक करके वेरीफाई कर सकते हो, लेकिन अगर आप ये कर लें तो ये भी ठीक है। कोड को कॉपी किया, यहाँ पेस्ट किया, वेरीफाई। ठीक है, अब ये वेरीफाई हो चुका है। अब आपने एक और काम कर लेना है। ये काम करने के बाद आपने दोबारा से जाना है अपनी जीमेल की सेटिंग में, सी ऑल सेटिंग्स में, उसके बाद अकाउंट्स एंड इंपोर्ट्स में, और ऐड एन ईमेल एड्रेस के नीचे ये जो वाला ऑप्शन है इसको आपने कर देना है reply from the same address the message was sent to. ठीक है, अब अगर आप यहाँ पर देखें तो यहाँ पर ये मेरे मेरा जो अभी मैंने hello at the rate dragons e commerce dot com था वो आ गया है। अब अगर मैंने किसी को ईमेल सेंड करनी है तो टू में मैं उस कंपनी की, उस ब्रांड की ईमेल लिखूंगा, और जब मैं ईमेल सेंड करूंगा तो मेरी जो प्रोफेशनल ईमेल मैंने अभी बनाई उससे ईमेल जाएगा।